Hello guys, welcome to Vidyalaxmi coaching. Guys, मैं आप लोगों के लिए आज Class-7 Hindi जो कि चैप्टर नंबर 4 खुशबू रचते हाथ लेकर आई हैं। तो फिर चलिए खुशबू रचते हाथ आज हम लोग एक्सप्लेन करेंगे और एक्सप्लेन करने के बाद क्वेश्चन आंसर भी करेंगे। तो फिर चलिए मेरे साथ अंत तक बने रहिए और फिर बढ़ते हम लोग एक्सप्लेन की ओर। तो देखिए, फर्स्ट में आपको दे रखे हैं कि कई गलियों के बीच, कई नलियों के पार, कूड़े करकट के ढेरों के बाद बदबू से फटते जाते इस टोले के अंदर खुशबू रचते हाथ, खुशबू रचते हाथ। तो देखिए, के अनुसार इस पाठ में कह रहा है कि श्रमिकों के कार्यस्थल की अस्वास्थ्यकर दशा का उल्लेख करते हुए कहता है कि कई गलियों के बीच, कई नालों के पार, कूड़े करकट के ढेरों के बाद जो गांव, टोला, बस्ती, उनमें खुशबू और गंदगी का साम्राज्य होता है। ऐसे बस्ती में जो श्रमिक कार्य करते हैं वे स्वयं तो अत्यंत कठिनाइयों में रहते हैं, लेकिन संसार के लिए खुशबू फैलाने वाली अगरबत्तियां बनाते हैं। अब देखिए हम लोग नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट में दे रखे हैं कि उभरी नसों वाले हाथ, घिसे नाखूनों वाले हाथ, पीपल के पत्ते के नए नए हाथ, जूही की डाल से खुशबूदार हाथ, गंदे काटे पीटे हाथ। तो देखिए, इस प्रस्तुत पंक्ति के अनुसार कवि कहना चाहता है कि अगरबत्तियों के माध्यम से संसार में सुगंध का संसार संचार करने वाले श्रमिक की अपनी स्थिति अत्यंत दयनीय होती है। उनकी स्थिति के अनुसार उनके हाथ भी होते हैं, जैसे उभरी नसों वाले हाथ, घिसे नाखूनों वाले हाथ, पीपल के पत्ते से नए नए हाथ, जूही की डाल से खुशबूदार हाथ, गंदे कटे पीटे हाथ, जग जख्म से फटे हुए हाथ आदि ऐसे विभिन्न स्थितियों वाले हाथों से श्रमिक संसार के लिए खुशबू की रचना करते हैं। अब चलिए नेक्स्ट में दे रखे हैं। देखिए नेक्स्ट और लास्ट दे रखे हैं कि यही इस गली में बनती है मुल्क की मशहूर अगरबत्तियों, इन्हीं गंदे मोहल्ले के गंदे लोग बनाते हैं केवड़ा, गुलाब, खस और रातरानी अगरबत्तियाँ। दुनिया की सारी गंदगी के बीच दुनिया की सारी खुशबू रचते रहते हैं हाथ, खुशबू रचते हाथ, खुशबू रचते हाथ। देखिए इस पंक्ति के आधार पर कवि कहना चाहता है कि बस्तियाँ, गंदे मोहल्ले के गंदे लोगों के द्वारा देश की मशहूर अगरबत्तियाँ बनाई जाती हैं।
जैसे केवड़ा, गुलाब, खस और रतरानी की खुशबू से युक्त अगरबत्तियां दुनिया की सारी गंदगी के बीच से संसार को सुगंधित करते हैं। दुनिया की सारी खुशबू इनके हाथों से ही होकर तैयार होकर निकलते हैं और सारे दुनिया को खुशबू फैलाते हैं। तो गाइज, यह खुशबू रचते हाथ जो अरुण कुमार द्वारा लिखित कवि का हम एक्सप्लेन कर चुके हैं। अब बढ़ते हम लोग इससे रिलेटेड जितने क्वेश्चन हैं हम लोग क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो फिर गाइज हम लोग बढ़ते हैं अब फर्स्ट नंबर क्वेश्चन की ओर। देखिए फर्स्ट नंबर क्वेश्चन आपको पार्ट से दे रखे हैं और फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन है कि कैसे कैसे हाथ खुशबू रचते हैं। फिर सेकंड नंबर क्वेश्चन है, कविता में वर्णित हाथों को कवि ने खुशबू रचने वाले हाथ क्यों बताया गया है। इसी तरह तीसरा नंबर, निम्नलिखित पंक्तियों का अर्थ स्पष्ट कीजिए। जैसे दुनिया की सारी गंदगी के बीच खुशबू की सारी खुशबू रचते रहते हैं हाथ। फिर फोर नंबर क्वेश्चन है कि मशहूर, फोर नंबर क्वेश्चन है मुल्क की मशहूर अगरबत्तियाँ कहाँ बनती। तो चलिए हम लोग इसका उत्तर एक एक करके बताते हैं। तो फिर गाइस देखिए फर्स्ट का उत्तर है कि उभरी नसों वाले हाथ, घिसे नाखून वाले हाथ, पीपल के पत्ते से नए नए हाथ, जूही की डाल से खुशबूदार हाथ, गंदे कटे फूटे हाथ, जख्म से फटे हुए हाथ खुशबू रचते हैं। और देखिए टू नंबर क्वेश्चन हम पढ़ रहे हैं गाइज, और आप लोग भी हो सके तो बुक निकाल कर रखिए। टू नंबर क्वेश्चन दे रखे हैं कि कविता में वर्णित हाथों को कवि ने खुशबू रचने वाले हाथ क्यों बताया गया है। तो देखिए टू का उत्तर होंगे, कविता में वर्णित हाथों को कवि ने खुशबू रचने वाला हाथ इसलिए बताया है कि ये विविध प्रकार के हाथी अत्यंत कठिन परिस्थितियों में रहने के बावजूद संसार के लिए सुगंध बिखरने वाली अगरबत्तियां बनाती है। चलिए गाइज क्वेश्चन नंबर थ्री को ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि निम्नलिखित पंक्तियों का अर्थ स्पष्ट कीजिए। दुनिया की सारी गंदगी के बीच दुनिया की सारी खुशबू रचने रचते रहते हैं हाथ। तो देखिए थ्री का उत्तर होंगे, अगरबत्ती उद्योग वहाँ स्थित है जहाँ गंदगी का अंबर है, वहीं के लोग अपने हाथों से खुशबूदार अगरबत्तियाँ बनाते हैं जो भगवान के मंदिरों से लेकर बिल्डिंगों तक में सुगंधित वातावरण फैलाते हैं। अपनी विडंबना है कि सुगंध फैलाने वाली वस्तु गंदगी में जन्म लेती है। गाइस क्वेश्चन नंबर फोर है कि मुल्क की मशहूर अगरबत्तियाँ कहाँ बनती है। तो इसका उत्तर होंगे कि मुल्क की मशहूर अगरबत्तियाँ गंदी बस्तियों में बनाई जाती है। ऐसी बस्तियों में दुर्गंध का वातावरण सर्वत्र रहता है। चलिए फिर बढ़ते हैं हम लोग पाठ से आगे की ओर।
देखिए गाइज, पाठ से आगे एक नंबर क्वेश्चन है, प्रत्येक सौंदर्यों के पीछे श्रम का योगदान होता है, परंतु अक्सर हम सौंदर्य की सराहना करते हैं और श्रम को भूल जाते हैं। आपने भी लोगों को ऐसा करते देखा होगा, किसी एक घटना का वर्णन करें। तो चलिए बढ़ते इसके उत्तर की ओर। देखिएगा इसका उत्तर होंगे कि हाँ, मैंने ऐसे लोगों को देखे हैं। फिर पूर्ण विराम लगा कर लिखना है, जैसे कुम्हार मिट्टी को गूंद गूंद कर नई नई आकृतियों में बर्तन बनाते हैं एवं किसान भी मिट्टी के साथ मिट्टी होकर जब फसल को उगाते हैं और जब फसल बनकर तैयार हो जाता है तो वो अपनी श्रम को भूल जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर टू, हम क्वेश्चन नंबर टू पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू दे रखे कि स्वच्छता के महत्व का एक अनुच्छेद लिखिए। तो देखिए का उत्तर होंगे, स्वच्छता हजार नियामत है। यदि हम स्वच्छता अपनाते हैं तो हम हमारा परिवार एवं परिवेश स्वच्छ रहेगा। स्वच्छ वातावरण में ही स्वस्थ मन, मस्तिष्क, शरीर एवं समाज का विकास होता है। स्वच्छता के अभाव में हम विभिन्न प्रकार की बीमारियों के आगोश में आ जाते हैं एवं असमय काल कलवित हो जाते यानी मृत्यु हो जाते हैं। चलिए फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए गाइज, क्वेश्चन नंबर थ्री आप लोग को दे रखे हैं कि आप अपने आसपास के किसी टोले मोहल्ले में जाकर वहाँ के लोग गंदगी के बीच काम करते हैं, उनकी समस्याओं के बारे में जानकारी प्राप्त कीजिए एवं समस्याओं का समाधान है तो मुखिया अवार्ड को चिट्ठी लिखिए। तो गाइज ये क्वेश्चन उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, यानी थ्री नंबर क्वेश्चन आप लोग को नहीं करना है। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन फोर नंबर दे रखे हैं कि त्योहारों के अवसर पर घर आंगन में बनाई जाने वाले विभिन्न प्रकार की रंगोलियां आप देखते होंगे, उन्हें रचने वाले हाथी होते हैं। अपने अपने इलाके में विशेष अवसर पर की जाने वाले चित्रकारों के बारे में पता लगाइए। तो चलिए ये भी क्वेश्चन उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, इसको भी नहीं करते हैं। ओके, चलिए फिर बढ़ते हैं हम लोग अनुमान और कल्पना की ओर। देखिए अनुमान और कल्पना के फर्स्ट क्वेश्चन दे रखे हैं कि यदि आपको झारखंड का मुख्यमंत्री बना दिया जाए तो आप मेहनत कशों के लिए क्या-क्या करना चाहेंगे। फिर क्वेश्चन नंबर टू दे रखे हैं, कुछ मजदूरों को गंदगी के बीच रहकर काम करना पड़ता है, वे ऐसी विषम परिस्थितियों में कैसे काम कर पाते होंगे, कक्षा में चर्चा कीजिए। तो चलिए हम लोग दोनों क्वेश्चन का उत्तर बताते हैं और बढ़ते हैं उत्तर की ओर।
देखिए गाइज, फर्स्ट का उत्तर होंगे, यदि हमें झारखंड का मुख्यमंत्री बना दिया जाए तो हम मेहनत कशों के लिए हम निम्न प्रकार काम करेंगे। जैसे नंबर वाइज देकर लिखना, फर्स्ट नंबर देकर लिखना है, झारखंड राज्य में तरह तरह के फैक्ट्रियों खोलने का प्रयास करेंगे। नंबर टू में लिखेंगे छोटे छोटे कुटीर उद्योग को बढ़ावा देंगे। नंबर तीन लिखेंगे योग्यता के अनुसार काम दिलाएंगे। और नंबर फोर में लिखेंगे मनरेगा द्वारा श्रमिकों को रोजगार दिलाएंगे। नंबर फाइव विधवा एवं वृद्ध महिलाओं को पेंशन मुहैया कराएंगे। और नंबर सिक्स में लिखना है छः से चौदह वर्ष बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा, पोषाहार भोजन आदि दिलाएंगे। एवं एवं लास्ट नंबर सेवन में लिखना है राज्य को आगे बढ़ाने के लिए हर संभव का प्रयास करेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर टू हम पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू आपको दे रखे हैं कि कुछ मजदूरों को गंदगी के बीच रहकर काम करना पड़ता है, वे ऐसी विषम परिस्थितियों में कैसे काम कर पाते होंगे, कक्षा में चर्चा करें। तो देखिए इसका उत्तर होंगे, कुछ मजदूरों को गंदगी के बीच रहकर काम करना पड़ता है, वे ऐसी विषम परिस्थितियों में कई तरह के प्रयास अपनाकर अपने आप को बचा सकता है, जैसे अधिक से अधिक साफ सफाई करके, कचरा को कूड़ेदान में डालकर, काम पूरा होने के बाद कपड़ा बदलकर एवं नहाकर स्वस्थ रह सकते हैं। तो गाइज यहीं पर आपका जितना मेन क्वेश्चन थे उसका हम उत्तर बता चुके हैं और इसी तरह वीडियो हम बनाते रहेंगे। तो आज यहीं पर विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय।